नमस्कार, मैं आशुतोष श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं X24 News. आज मैं आपके सामने एक ऐसी खबर लेके आया हूं जिससे आपको जानकर खुशी होगी। जी हाँ, तीन समस्या को लेके हमारा X24 channel काफ़ी दिनों से खबरें दिखा रहा था। एक स्कूल फ़ीस की समस्या कि लोग अपनी स्कूल फ़ीस नहीं दे पा रहे हैं बच्चों की, और साथ ही साथ लोन की समस्या, ईएमआई की समस्या, मकान का, कार का लोन और तीसरा बिजली का बिल। इनमें से एक समस्या का निराकरण होते हुए दिख रहा है। जी हाँ, एक बहुत अच्छी स्कीम आई है बैंक की। जो लोग भी लोन नहीं चुका पा रहे थे उनके लिए ये स्कीम है। छः महीने का moratorium period गवर्नमेंट ने दिया था। उस moratorium period के अंतर्गत में कहा गया था कि जो इंटरेस्ट आएगा उस इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लगेगा। जी हाँ, उसके बारे में सुनने में आ रहा है शायद वो माफ़ कर दिया गया है और उसके ऊपर फैसला जल्दी आने वाला है कि वो इंटरेस्ट वापस आएगा। अब उससे अच्छी खबर ये है कि जो लोगों की नौकरी चली गई थी वो लोन नहीं चुका पा रहे थे, जिन लोगों का व्यापार ठप हो गया था वो लोन नहीं चुका पा रहे थे, उनके लिए एक बहुत अच्छी खबर है। उनके लिए एक ऐसी स्कीम आई है कि उनका लोन दो साल के लिए moratorium कर दिया जा रहा है। जी हाँ, आज से लेके दो साल मतलब 2022 तक उनको कुछ भी नहीं चुकाना है। बस उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट 0.35 से या थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो वो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। मतलब अगर किसी का दस हज़ार रुपये अगर उसकी किश्त आ रही थी तो उसकी किश्त लगभग साढ़े ग्यारह तक आ जाएगी। आज से दो साल बाद वो किश्त शुरू होगी। ये फैसिलिटी सभी को नहीं मिलेगी, ये फैसिलिटी उन्हीं को मिलेगी जिनके अकाउंट में, वो अकाउंट जिसमें कि उनका ईसीएस आता था, उस अकाउंट में कोई भी सैलरी क्रेडिट नहीं हो रही है या उसमें व्यापार का पैसा नहीं आ रहा है। मतलब बैंक को ये प्रूफ चाहिए कि आपकी सैलरी नहीं आ रही है या आपका व्यापार रुका हुआ है, तो उसके बाद ये आपको, आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए एक एफिडेविट लगता है, आपका आईटीआर रिटर्न लगेगा और बैंक के एक साल का स्टेटमेंट लगेगा, और ये प्रक्रिया एक दिन में और कुछ ही घंटे में ऑनलाइन द्वारा ही पूरी कर दी जाएगी। इसके द्वारा आप दो साल तक निश्चिंत होकर रह सकते हैं। सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि आपका सिबिल स्कोर नहीं ख़राब होगा। और बैंक को भी ये इसलिए करना पड़ा कि अगर वो ऐसा नहीं करती तो उनके काफ़ी कस्टमर ऐसे थे जिनका सिबिल स्कोर ख़राब हो जाता और ज़िंदगी में वो कभी भी किसी भी तरीके का लोन ना ले पाते। एक तो ये कारण था। दूसरा, बैंक का जो एनपीए है वो बढ़ जाता काफ़ी। जैसे कि जिसका मकान है, जिसकी कार है, वो अगर उसको वापस कर देता तो वो नीलामी में चला जाता, तो बैंक को पूरा उसमें फ़ायदा नहीं होता बल्कि नुकसान होता। इसके वजह से बैंक ने इस चीज़ को, आरबीआई बैंक ने खासकर इसको ये फैसिलिटी दी है, जिससे कि अब वो लोग जो जिनकी नौकरी चली गई है उनको दो साल तक संभलने का मौका मिला है। और ये बैंक, आरबीआई बैंक और साथ में सरकार के लिए, आ, मतलब सरकार की इसमें प्रशंसा होनी चाहिए। और ये काम बहुत ही अच्छा हुआ है। अब जो तीन मुद्दे थे उनमें से एक मुद्दा कुछ हद तक नहीं, बहुत हद तक सॉल्व हो गया है।
तो इसका आप लोग बेनिफिट उठाइए और अपने अपने बैंक में जाइए और वहाँ पे इस फैसिलिटी के बारे में पता कीजिए। बैंक खुद ही संपर्क कर रही है जिनका एनपीए लग गया है, उनको उनके उनको खुद ही फ़ोन कर रही है। बट जो लोग अपनी लोन दे रहे थे वो लोग को वो फ़ोन नहीं करेगी। लेकिन अगर आप आपकी सैलरी नहीं आ रही है और आप कहीं ना कहीं से लोन एडजस्ट करके दे रहे हैं, वो भी ये फैसिलिटीज़ को ले सकते हैं। जाइए अपने नियरेस्ट ब्रांच में जहाँ से आपने लोन लिया हुआ है और इस फैसिलिटी का लाभ उठाइए। मैं आशुतोष श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं X24 News. सत्यमेव जयते।